सभी भाइयों को नमस्कार, सभी का स्वागत करते हैं जी आपके अपने चैनल yadav dairy farm पे। मैं आपका अपना मंजीत यादव आज फिर से किसान पशुपालकों का हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। एक मिल्किंग के साथ खाली बाल्टी आपको दिखा दी गई है और संपूर्ण जो वीडियो के जरिए हम ये मिल्किंग इस पशुधन की आपको दिखा रहे हैं। सबसे पहले जो भी भाई पहली बार इस वीडियो को स्क्रीन पे देख पा रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम जो भी नई वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन है वो आप तक पहुंचता रहे। जो भाई फेसबुक पेज पे देख पा रहे हैं वो पेज को भी लाइक करें ताकि वहां भी आपको वीडियोज़ का नोटिफिकेशन है वो रेगुलर मिलता रहे। सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा हमारे फार्म का जो पूरा एड्रेस, ताकि कोई भी भाई वीडियो देख रहा है वो बार-बार एक चीज़ को ना दोहराए, क्योंकि वीडियो में देखने के बाद भी कुछ पशुपालक हैं वो पूछते हैं कि कहाँ से बोल रहे हैं, कौन बोल रहे हैं। तो देखिए, साफ़ सुथरी जो बातें, साफ़ सुथरा जो काम है अगर हो तो उसका मज़ा ही अलग है। तो सबसे पहले एड्रेस बताना चाहूँगा और नाम, अपना जो नया फार्म है उसका नाम हमने उनसठ ग्यारह मुर्रा फार्म रखा है और हमारा जो फार्म है गांव खेड़ा थरू, डिस्ट्रिक्ट झज्जर का जो लास्ट गांव है और हरियाणा से बिलोंग करते हैं। रेगुलर हमारा जो पशुधन बिक्री का काम है और किसान पशुपालकों के यहाँ से हम आप पशुपालक भाइयों को पशुधन है जो दिखाते रहते हैं। तो आज अपने फार्म से दूसरे ब्यात की मैं कहूँगा इतनी हाइट लेंथ विरले ही पशुधन में मिलती है। इसकी जो चुआई है वो आपको दिखा रहे हैं, संपूर्ण चुआई वीडियो में दिखाएंगे, किसी तरह का कोई ये नहीं कि आगे पीछे टाइम करके या कोई धोखाधड़ी का काम ना करें, क्योंकि अपनी अच्छी खासी सेलिंग है, अच्छा पशुपालक भाई हैं वो अपने पशु ले रहे हैं, रिस्पॉन्स भी अच्छा आ रहा है। तो पहले ब्यात में जोटी जिस किसान पशुपालक से हमने परचेज की है वहाँ पे जोटी ने लगभग सोलह सत्रह किलो दूध जो है खुला निकाल रखा है चार दांत में, और अभी आठवें दांतों में जो जोटी है इसने बच्चा दिया है। लगभग जो चुवाई करवा रहे हैं उस टाइम पे जोटी बारह तेरह दिन के आसपास की ब्याई हुई है और मैं जो वीडियो है वो एक दो दिन इधर उधर लेट आगे पीछे भी हो जाती है डालने में। तो इसकी जो मिल्किंग है वो आप पशुपालक भाइयों को दिखा रहे हैं, बहुत ही सॉफ्ट चुवाई की। और सबसे मेन चीज़ मैं बताना चाहूँगा, पशुधन जिस भाई को हमने दिया है उसको संतुष्टि से दो टाइम तीन टाइम दूध दिखा के दिया है और यही हम वीडियो में भी सत्यापित कर रहे हैं कि जो बोलते हैं वो हम दिखाने में सक्षम होते हैं। लोग काफ़ी सारे पशुपालक हैं, काफ़ी सारी वीडियोज़ आती हैं जो आपको ये बोलने वाले मिलेंगे हमारी अट्ठारह देगी, बीस देगी, सत्रह देगी, हम कभी नहीं बोलते। आज बारह है बारह बताएंगे, पंद्रह है पंद्रह बताएंगे। आगे की थनों की जो चुवाई आप देख पा रहे हैं, साढ़े तीन किलो दूध, तीन किलो दूध आगे के थनों में जोटी है वो निकाल रही है।
और बिल्कुल टाइट और सटीक आर्डर की है। अनुमानित नहीं कर सकते कि पशुधन इतना दूध निकाल सकता है। पशुपालक काफ़ी भाई फ़ोन करते हैं कि हमने वहाँ से खरीदी, वहाँ से खरीदी, उसने कहा था बीस देगी, अठारह देगी। आप लोग क्यों देख के नहीं लेते? प्रयास करें कि आप जो चुआई है वो ना देखें, आके आने का टाइम नहीं है तो आप वीडियो कॉल पे देखें, संतुष्टि करें। जो आपको कैपेसिटी बता रहा है वो आपको धोखे में रख रहा है, क्योंकि कैपेसिटी किसी चीज़ की भी नहीं होती। कैपेसिटी का मतलब आगे के लिए पशुधन में तो खासकर विशेष मैं कहूँगा झूठ बोलने का एक बहुत ही अच्छी जगह होती है पशुपालक के लिए। साथ में मेल काफ और बिल्कुल ताज़ी ब्याई हुई है जी। और चुआई की बात करें तो बहुत ही सॉफ्ट चुआई है। बारंबार वीडियोज़ के ज़रिए हम हर उस क्षेत्र में पहुँचे हैं, चाहे वो हरियाणा हो या हरियाणा से सटे हुए इलाके हों, तो हम वीडियो के ज़रिए आपको सिर्फ एक अच्छा पशुधन दिखा सकते हैं, ना कि दो टाइम हम मिल्किंग दिखें। वो आपका एक पैसे लगा रहे हो, आपका एक अधिकार है, अगर वो आप नहीं देख सकते तो पशु लेना भी व्यर्थ है। काफ़ी सारे मैं कहूँगा सौ में से बीस परसेंट तो ऐसे पशुपालक हैं जो सिर्फ पशु खरीदने के इच्छुक होते हैं, घर बांध के उसकी अच्छी सेवा नहीं करते। आज जितने भी बड़े बड़े रिकॉर्ड बने हैं उन भाइयों की मेहनत को मैं दिल से सलाम करता हूं, क्योंकि जी जान लगा के रिकॉर्ड बनाए जाते हैं और जी जान लगा के पहलवान बनाए जाते हैं। ये चीज़ें दूसरे के घर अच्छी लगती हैं, जब अपने घर कोई पशु की चुवाई करवाए या पशु का दूध दिखाए। मैं कहूँ पंद्रह किलो दूध भी बहुत ज़्यादा होता है, पंद्रह किलो दूध में बाल्टी फुल होती है जी, लेकिन लोग कैपेसिटी के पीछे भाग के कहीं ना कहीं तीस पैंतीस किलो दूध तक की लिख देते हैं, जबकि चुनिंदा पशुपालक हैं जैसे पवित्र भाई है, सुखबीर डांडा है, ओमवीर है, ताऊजी राम सिंह है, और भी काफ़ी सारे ऐसे पशुपालक हैं जो दूध आपको बार बार दिखाते हैं, लेकिन उनकी मेहनत को कोई नहीं देखता। लोग जो है बोल देते हैं कि ये खिला के दूध, अरे खिला के निकलवाना है तो आप निकलवा लो। बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं जी। मैं तो कहूँगा इन पशुपालकों को अपना एक आदर्श मान के काम कर रहा हूँ, और भगवान ने जितना इनके साथ, इनकी सोच, इनके विचार जितने भी मिले हैं, मैं तो कहूँगा अच्छा दूध मेरी भैंसों ने निकालना जो शुरू किया, क्योंकि एक जुनून जो पैदा होता है देख के। लोग बाल्टी जब 20 किलो दूध बताते हैं ना, बाल्टी लेके आते हैं छोटी सी, और मैं कहूँ उसमें दूध ना हो, फिर बोलते हैं आज नहीं दिया, एक टाइम दिखा देते हैं। हमने जितने भी पशु दिए हैं दो टाइम अगले को संतुष्ट किया है। अगले की सेवा जहाँ ज़्यादा निकाला उसने ज़्यादा पैसे नहीं भेजे, कम निकाला उसने कम नहीं भेजे, लेकिन अगले को संतुष्ट करना पशुपालक को पैसे दे रहा है कोई छोटी बात नहीं। आज अपने घर से पैसे लगा के आप चाहे चार भैंस खरीद लीजिए, लेकिन अगले को संतुष्ट करके जब पशु बेचते हैं वहाँ पे बहुत ज़्यादा ताकत लगती है।
बोलने वाले जो बोलते हैं पशु में इतना दूध नहीं, कैल्शियम दे दिया होगा, तेल दे दिया होगा, अरे आप दे के निकालो तो सही, तब पता लगता है। बहुत मेहनत होती है जी, और हम तो मेहनत पे विश्वास रखते हैं। अट्ठारह दूध हमने बताया था, दूध कहा था क्या पता उन्नीस हो बीस हो, अठारह लीटर दूध जो हमने इस जोटी में बताया था। और कुछ भाई जो बोल रहे थे आर्डर को देख के लगता नहीं इतना दूध निकाल देगी, तो देखिए हम जब भी भागे हैं हम टाइट और सटीक आर्डर के पीछे भागे हैं। जो लोग बड़े बड़े लेवे देख के भैंसें खरीदते हैं वो काम हमने कभी नहीं किया है। तो सामने आप काफ देख पा रहे हैं, ऐसी भैंसें जो इतना अच्छा दूध निकालने में सक्षम होती हैं वो ब्रीडिंग पर्पज से होती हैं। कटड़े की टैल में कुछ ही बाल वाइट है, नीचे से छोटी सी, अच्छे सीमन लगाए, सीमन का दौर है, अच्छे अच्छे बुल मार्केट में है, दूध वाली भैंसें हैं, उनके जो बच्चे हैं उनके सीमन लगाएँ। क्योंकि देखिए काफ़ी सारी भैंसें बच्चे जो देखते हैं लोग बोलते हैं कि ब्यूटी कम है, दूध ज़्यादा है, ब्यूटी होनी चाहिए। ब्यूटी वाले कटड़े, ब्यूटी वाली भैंसें दस-दस किलो की आपको यहाँ पे सत्तर साठ हज़ार पैंसठ हज़ार में मिल जाएंगी, और काफ़ी भाई दे भी रहे हैं लोगों को ऐसी भैंसें। लेकिन मैं कहूँगा एक इतनी महंगाई है कि एक किसान जो पशुपालक है अपनी पेमेंट अपनी मेहनत लगा के अगर पूरा कर सकता है तो पंद्रह प्लस की भैंसें। और हम तो ये चाहते हैं कि अच्छे अच्छे सीमन बैंक वालों ने अच्छे बुलों का सिलेक्शन किया है, अच्छी अच्छे रिकॉर्ड वाली भैंसें हैं, इनके बच्चे आप हैं उनके सीमन लगवाएं। अच्छा दूध देगी तो एक पशुपालक ऑटोमेटिक ही आगे बढ़ेगा, ज़रूरत ही नहीं उसको पीछे जाने की। तो अभी आपको ये दूध है माप के अभी दिखाया जाएगा पशुपालकों को संतुष्टि से। और ये भैंस हमने सेल की है, जिस पशुपालक को दूध दिखाया है उसको हमने संतुष्टि से दूध टिक के दिखाया है। तो दूध अभी आपके सामने मप रहा है दो लीटर। लीटर हमारा कोई भी भाई किसी भी टाइम ये लीटर आके नाप तोल कर सकता है, तीन लीटर। काफ़ी भाई बोलते हैं कि डिब्बे को घिस देते हैं। देखिए ऐसी विचारधारा कभी मन में ही नहीं आई, भैंस को अच्छा खिला के अच्छा दूध निकलवाएं, ये हमारी सोच रही है। तभी आज ये कामयाबी है कि भैंसें अच्छा दूध भी दे रही हैं। दूसरा, आज एक लाख रुपए की भैंस खरीदने को पशुपालक तैयार है, लेकिन सवा लाख की भैंस लेते टाइम हिचकिचाता है, क्योंकि उसको सवा लाख ज़्यादा लग रहे हैं। लेकिन एक अच्छे और बुरे पशु में सिर्फ बीस तीस हज़ार रुपये का डिफरेंस है। कमी वाला पशु क्या पता आपको मिल जाएगा कम पेमेंट पे बीस तीस दस बीस हज़ार, लेकिन उसको हम जब लास्ट में बेचेंगे वो वहाँ भी उतना ही धोखा देगा। लेकिन एक अच्छे दूध की भैंस है उसको तो पास वाले जो मकान में रहने वाला है वो भी खरीद लेगा, क्योंकि उसको पता है कि भैंस ने अच्छा दूध जो है निकाल रखा है। तो इतनी सारी बातें कहने के बाद मैं कहूँगा बताने की कोई आगे जगह भी नहीं है। ये आप देख सकते हैं जी, हमने 18 बताया था और कहा था 19 भी हो, दूध बच्चे को भी छोड़ रखा है। तो आप अनुमानित कर सकते हैं कि क्या हम बोलते हैं, क्या दिखाते हैं। लाइव जो आप सामने देख पा रहे हैं पशुपालक हैं, फौजी भाई हैं अपने, वो देख रहे हैं और उन्होंने ये भैंस हमसे परचेज की है दो तीन टाइम देख के। तो सभी भाई जुड़े जी, सभी का धन्यवाद, सभी को मेरी तरफ से नमस्कार, सत श्री अकाल।